शाहरुक खान का नाम सिर्फ भारत में ही नहीं, बलकि विदेशों में भी बहुत प्रसिद्ध है. उनकी जितनी जबरदस्थ फैन फॉलोइंग इंडिया में है, उतना ही विदेशों में भी उनका क्रेज है. बीते शनिवार को शाहरुक खान को 77 लोकार्नो फिल्म फेस्टिवल में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया. एक्टर को स्विट्जरलैंड के लोकार्नो के पियाजा, ग्रांडे में 8000 लोगों के सामने इस पुरसकार से नवाजा गया. सिनेमा में अपने योगदान के लिए शाहरुक खान को पार्डो अल्ला कैरियरा अवार्ड से नवाजा गया है. फिल्म फेस्टिवल में उनकी 2002 की मूवी, देवदास की स्क्रीनिंग भी हुई. लोकार्नो फिल्म फेस्टिवल में शाहरुक खान, ब्लैक शिर्ट, जैकेट और गर्म मौसम में पसीने से परिशान होने के बावजूद, किंग खान ने लोकार्नो के मौसम की खूब तारीफ की. एक्टर ने लोकार्नो को खूबसूरत, कल्चरल और एक्स्ट्रेमली हॉट सिटी बताया, जहां पर इतने सारे लोग एक साथ रहते हैं. एक्टर ने अपने स्पीच के अंत में, किंग खान ने सभी का दिल से आभार व्यक्त करते हुए कहा, कि मैं अपनी तरफ से और इंडिया की तरफ से आप सभी का दिल से धन्यवाद करता हूँ. नमस्कार और धन्यवाद, God bless you oil. वर्क फ्रंट पर बात करें, तो बॉलिवोड किंग शाहरुक ख फिल्म है, जो गुरु और शिश्य के सफर को दिखाती है. खबरों की माने तो, फिल्म में शाहरुक डॉन के रोल में नजर आएंगे. उनका ये रोल एक ग्रेशेड किरदार होगा. वहीं सुहाना खान किंग की शिश्या की भूमिका निभाएंगी. सिदार्थ आनंद की प सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना न भूले.